यूपी पुलिस वेकेंसी 2021 SI वो SSI भरती को लेकर बड़ी अपडेट जानी पूरी डीटेल हलो एन वेलकम एवरिवन वेलकम टू जी एरेस टेक्निकल तो कैसे हो आप सब आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सब्सक्राइब बड़ी अपडेट बताने वाली हूँ तो आज की इस वीडियो को बिल्कुल लाज सक देखिएगा वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो दोस्तो उत्तर प्रदेश पुलिस भरती इवं पोनिती बोर्ड की ओर से निकाली गई उपनिरिक्षक पुलिस सहायक उपनिरिक्षक लिपिक और सहायक उपनिरिक्षक लेखा के पदों पर भरती के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने की तीथी को 15 दिनों के ल bp.gov.in के जरीए निर्धारित तिथी आवेदन कर सकते हैं नोटिफिकेशन के अनुसार कोरोना के कारण प्रमान पत्र आदी बनवाने में अभियर्थिये को हो रही परिशाने के कारण आवेदन की तिथी बढ़ाई गई है कुल 1329 रिक्त पदों पर भरतियां की जानी है इन पदों के लिए एक शुक अभियर्थी बोड की ओर से जारी आधिरातिक नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद ही आवेदन करें नियम अनुसार किया गया आवेदन ही मानने होगा आवेदन पत्र में गलती या फिर कमी पाय जाने पर उसे रद भी किया जा सकता है बात करिये अगर हम सैक्षने की योगिता के बारे में तो इन पदों पर आवेदन करने के लिए अधिक्तम सैक्षने की योगिता सना तक पास निर्धारित की गई है साथ ही आवेदन करने वाली अभियर्थियों के पास टाइपिंग स्किल मी अच्छी होनी चाहिए अभियर्थी इस भरती से संबने अधित जानकारी के लिए नोटिफिकेशन को देख सकते हैं बात करें अगर हम आयू सीमा के बारे में उम्र सीमा के बारे में साथ ही अगर हम बात करें चैन प्रक्रिया के बारे में तो चैन जो होगा वो लिखित परिक्षव और शालेरिक दक्षता परिक्षव क्याधार पर किया जाएगा बात करेंगर हम salary के बारे में तो police sub inspector गोपनी है pay band 9,300 से लेकर के 34,800 और grade pay 4,200 level 6 है Police assistant sub inspector कलर pay के लिए 5,200 से लेकर के 20,200 रुपीज है Police assistant sub inspector auditor के लिए 5,200 से लेकर के 20,200 रुपीज रखी गई है बात करेंगर हम महत्वपुन टिथियों के बारे में तो online आवेदन शुरू होने की जो टिथि है वो है 1 जून 2021 जो की अंतिम टिथि है 30 जून 2021 आपको अगर आवेदन इसमें करना है तो आपको इसकी website upbpb.gov.in पर जाना होगा और वहां जाके आप form को फिल अप कर सकते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शे सब्सक्राइब जरूर करिएगा मैं मिलती हूँ आप से अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रम नमस्कार